Welcome back to my YouTube channel. इसका नाम है jitendra kumar verma IT support. और आज की जो ये वीडियो है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने करप्टेड hardisk को यानी करप्टेड pendrive को, कोई भी छोटी डिवाइस उसको सही कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने जो pendrive है या hardisk है उसको कैसे आप जो है नॉर्मल कर सकते हैं। कभी कभी क्या होता है कि जब हम लोग अपने सिस्टम्स के अंदर हार्ड ड्राइव लगाते हैं, अपनी स्टोरेज डिवाइसेस लगाते हैं, जैसे कि pendrive है, मेमोरी कार्ड है, तो क्या होता है कि हमारा system जो है कभी कभी दिखा देता है कि ये this drive can't be access, this drive may be corrupted. और ऐसे करें तो हम बहुत परेशान होते हैं क्योंकि जिसमें हमारा स्टोरेज डेटा होता है वो हम लोग को बहुत डर लगता है कि कहीं वो ना चला जाए। तो इस चीज़ से बचने के लिए एक <clears throat> सॉल्यूशन मैंने निकाला है जो कि मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो A O E M I partition एक एप्लीकेशन होता है जिसके जरिए मैं आपको बताऊँगा कैसे आप जो है अपने जो करप्टेड हार्ड ड्राइव है या फिर pendrive है या मेमोरी कार्ड है उसको सही कर सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के हुए इस वीडियो में सीखते हैं कैसे हम उसको सही कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम अपने system के पास आएंगे, system के अंदर आएंगे और इसको बंद करेंगे। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करप्टेड जो है हमारी हार्ड ड्राइव में सही करूँगा। सबसे पहले मैं दिस पीसी वाले ऑप्शन पर आऊँगा, ठीक है, मैं computer में जाके यानी कि मैं अपनी एक हार्ड ड्राइव को इसमें लगाऊंगा यूएसबी पोर्ट में। तो देख सकते हैं, ये देखिए, ये जो मेरी हार्ड ड्राइव आई हुई है ई ड्राइव, देखिए ये मैं, ये देखिए ये इस तरह से बन के आई है, पर मैं इसको भी खोलने की कोशिश करूंगा, इसमें मेरा डेटा है तो खुल नहीं रहा है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखिए दिस directory is corrupted लिख के आ रहा है। तो अब मैं क्या क्या करूँगा, इसको सही करूँगा। तो इसके लिए मैं एक पार्टीशन डाउनलोड करूँगा सॉफ्टवेयर। देखिए आपको दिखा रहा हूँ O E M I partition assistant, इसको डाउनलोड कर लीजिए आप गूगल पे जाके, ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। इसको डाउनलोड करने के बाद मैं अपनी हार्ड ड्राइव पे जाऊंगा। ये देखिए दिख रहा है आपको, ये मेरी हार्ड ड्राइव है। तो इस, इसको खोलूंगा और यहाँ पर जाऊंगा और एडवांस ऑप्शन पर जाके मैं चेक पार्टीशन पे ऑप्शन टिक करूंगा। और सबसे पहला जो ऑप्शन है check partition and errors and fix partition वाले पे मैं टिक करूंगा और स्टार्ट कर दूंगा। इससे क्या होगा कि जो मेरे ड्राइव के अंदर जितने भी पार्टीशन बने होंगे करप्टेड टाइप के, या जो भी file बनी होंगी जो इशू कर रही होंगी, वो सारी ये फिक्स कर देगा। तो थोड़ा वेट करेंगे जब तक ये रिपेयर कर रहा है। इससे क्या होगा कि मेरा डेटा जो है hardisk के अंदर वो भी बचा रहेगा और मेरी हार्ड हार्ड ड्राइव भी सही हो जाएगी। तो देखिए जैसे इसने सक्सेसफुल रिपेयर कर दिया, अब मैं इसको ओके कर दूंगा और नीचे देखिए ऑप्शन आ भी गया ऑटो प्ले का, तो इसको मैं ओके करता हूँ। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये मेरी हार्ड ड्राइव जो है वो सही हो चुकी है। तो इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ, फिर से मैं दिस पीसी वाले ऑप्शन पे जाऊँगा, विंडो ही दबा के इस, इस पर देखिए, और ये मेरी हार्ड ड्राइव देखिए अब डेटा दिखा रहा है, मैं सक्सेसफुली सही हो चुकी है। तो इस तरीके से आप कोई भी हार्ड ड्राइव या pendrive को सही कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, तो सब्सक्राइब करें and thank you for watching this video. Have a nice day.